तो आज हम फिट से एक नया ड्रोइंग लेके आया है तो यह ड्रोइंग करना है आज शांता क्लूस का तो कॉंप्लिट एंड कॉलर्ड पिक्चर एज शोन तो सबसे पहले हमको पैंसिल से जो लाइने इसमें नहीं है वो कॉंप्लिट करनी है और आफ्टर देज हम उसमें ब् ऐसे कैप बनाई है और इधर एक हैंड नहीं है तो वो भी हमको बनाना होगा ऐसे बहुत इजी है ओके तो यहाँ पे इतना ही इनकंप्लिट था तो हमने इसमें कंप्लिट कर दिया है है और अभी हम उसमें ब्लैक् स स्केज पिंसे बार्डже बना लेंगे तो मैं आ पर ब्लैक स्केज पिंसे बॉडर बना रही हूं आफ्टर दिर हम उसमें कलरिंग करेंगे, तो सबसे पहले, ऐसे करके पूरे में मैं ब्लेक बॉर्डर बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पे पूरे ड्रोइंग में ब्लेक स्केच पिन से बॉर्डर बना ली है, अभी मैं सबसे पहले वाइट कलर ले रही हूँ, जहाँ जहाँ पे वाइट कलर है, वाइट कलर भी हमको करना आई है, भले ही पेपर वाइट हो, तो सबसे पहले में यहाँ पे जहाँ जहाँ पे वाइट कलर आ रहा है, वहाँ पे मैं वाइट कलर कर दूँगी, वाइट कलर अभी दिख नहीं रहा है, बट जब पूरा ड्रेंग हो जाएगा, तब उसकी एफेक्ट हमको दिखाए देगी, तो यहाँ पे मैं जहाँ जहाँ पे वाइट है, वहाँ पे वाइट कलर कर रही हूँ, तो हमने पूरे में वाइट कलर कर लिया है, अभी मैं पेरोड ग्रीन कलर ले रही हूँ, उसके हैंड ग्लोस के रिए मैं यहाँ पेरोड ग्रीन कर रही हूँ, यहाँ पे भी पेरोड ग्रीन और अभी इथर में ऑकर यलो ले रही हूँ, उसके बैल्ट के लिए यहां पर औकर यह लो और पूरे बैल्ट में इधर ब्राउन और यहां पर शूज में भी मैं ब्राउन कर रही हूँ अभी मैं रेड कलर ले रही हूँ तो यहां पर मैं सबसे पहले कैप में रेड कलर कर रही हूँ और उसके पूरे कॉस्ट्यूम में ड्रेस में पूरे में भी रेड ही कलर आएगा तो यहां पर अभी मैं जहां पर रेड है वहां पर पूरे ड्रेस में भी रेड कलर कर दूँगी तो मैंने यहां पर पूरे में जहां पर रेड आता था वहां पर रेड कर दिया है अभी फेस के पार्ट में हम स्कीन कलर करेंगे तो यहां पर स्कीन कलर भी कर दिया है और हमारा ड्राइंग इधर बिलकुल रेड है कर दो कर दिया है दो कर दो कर दो में को और हमार टो मैं पर बिलकुल भी वहां है वहां वहाँ हाँ है आत्प पर चूरे